अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? I hope सब ठीक ठाक होंगे। और जनाब ये जो वीडियो है ना ये बहुत स्पेशल है उन लोगों के लिए जो रोज़ रोज़ पार्लर नहीं जा सकते और फेशियल जैसा रिज़ल्ट लेना चाहते हैं ना, तो ये वन स्टेप जो है ना वो मैं आप लोगों को मास्क बता रही हूँ। इसे आप फेशियल भी कह सकते हैं, वन स्टेप फेशियल कह सकते हैं, या फिर आप लोग इसे Skin Polish कह सकते हैं। इसके बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स हैं। आप लोग की स्किन ना बहुत सपल हो जाएगी, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगी और जनाब बहुत ज़्यादा ब्राइट हो जाएगी, बहुत ज़्यादा ना ब्राइट हो जाएगी, ठीक है। तो मैं आप लोगों को बता देती हूँ इसमें क्या क्या चीज़ें जाएंगी। बहुत कम चीज़ें डलती हैं इसमें और जनाब इसके रिज़ल्ट बहुत ज़्यादा अमेजिंग है। बहुत ज़्यादा कम चीज़ों में ना, मतलब दो चीज़ों में इतने कमाल का एक मास्क रेडी होगा। इसे आप अगर रेगुलर सेवन डेज़ लगा लेते हैं ना तो मैं कहती हूँ आप लोग की स्किन बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाएगी। मुझे ना रिक्वेस्ट काफ़ी देर से आ रही है टाइनी बम्प्स के लिए ना, तो उसके लिए भी अगर आप ये रेगुलर सेवन डेज़ लगा लेते हैं ना तो आपकी जो स्किन की सारी प्रॉब्लम है ना वो दूर हो सकती हैं। स्किन पर अगर हाइपर पिगमेंटेशन है या फिर डिस्कलरेशन है या फिर मेलाज्मा या कोई भी एक्ने स्कार्स वगैरह या फिर कोई टाइनी बम्प्स वगैरह, ब्लैक हेड्स हैं, वाइट हेड्स हैं, तो ये मास्क जो है ना ये आपके सारे जो है ना वो मसलों का हल है। मतलब कि बहुत अच्छा मास्क है ये, आप लोगों ने ज़रूर बनाना और ज़रूर ट्राई करना है, ठीक है। तो इधर आप लोगों को बता देते हैं कि आप <laughs> अच्छा यार, आप लोगों को पीछे थोड़ी थोड़ी आवाज़ आ रही होगी, वो मरियम आई हुई है तो उसकी आवाज़ है, वो मेरे पास इधर खड़ी हुई है। ये हेलो करो मरियम, इधर आओ ज़रा आगे, हाँ आगे आओ, इधर आओ, इस इधर आओ, इधर हेलो करो। <laughs> अच्छा जनाब, तो आप लोगों को चीज़ें दिखा देते हैं कि कौन सी चीज़ें चाहिए होंगी, ठीक है जी। तो जनाब सबसे पहले इधर ले लेते हैं, इधर ये देखें जी, इधर सबसे पहले हमने ले लेना है टमाटो पेस्ट, ठीक है। इसे आप लोग ब्लेंडर में भी ब्लेंड करके इसका पेस्ट निकाल सकते हैं और इसे आप कद्दूकश भी कर सकते हैं, ठीक है। जिस तरह आप लोग चाहें इसको ले सकते हैं। ये देखें जी, ये टमाटो पेस्ट है। फिर हमने ले लेना जो इसका मेन इंग्रेडिएंट है ना, तो जनाब साथ ही हमने ले लेना ये देखें मुलट्ठी पाउडर। मुलट्ठी पाउडर जो है ना उसके इतने ज़्यादा बेनिफिट है ना स्किन के लिए, मैं आप लोगों को क्या ही बताऊं, इतना ज़बरदस्त ये पाउडर है ना। तो बस आपने उतना लेना जितना आपको रिक्वायर्ड होगा ना, उतनी आपने क्वांटिटी ले लेनी है और हमने इसे ना अच्छे से मिक्स कर लेना है और ये एक पेस्ट बन जाएगा, ठीक है। ये आपका ना फेस मास्क रेडी हो जाएगा और ये आप लोग जो है ना वो बनाकर स्टोर कर लें बेशक, क्योंकि ये आपने रेगुलर सेवन डेज़ ही लगाना है, ठीक है। अगर आप लोगों के पास इतना टाइम नहीं होता ना तो आप लोग इसे टमाटर टमाटरों को अलहदा से ब्लेंड करके रख सकते हैं। और जनाब ये जो है ना क्या कहते हैं इसको, ये मुलट्ठी पाउडर का तो वैसे ही पाउडर बना होता है, तो जब आपने लगाना हो तो आप लोग बस इसका पेस्ट बनाएं और जनाब ये रेडी है लगाने के लिए, तो आप इसे लगा लें। बहुत अच्छा ये देखें पेस्ट बन के रेडी हो गया ये। अब हम इसे बस अप्लाई कर लेंगे और इसके रिज़ल्ट इतने कमाल के हैं ना, बहुत अच्छे रिज़ल्ट्स हैं इसके।
ये देखें मैं आपको अप्लाई करके दिखाती हूँ इसको, और जनाब ये बहुत अच्छा जो है ना वो एक हमारा मास्क रेडी हो जाएगा। यहाँ से लगेगा, ठीक है। ये देखें जी, ये इतना ठंडा, इतना मज़े का है ना, ये बहुत अच्छा है और इसके बेनिफिट्स स्किन के लिए बहुत अच्छे हैं। आप लोग ना अपने तौर पर भी गूगल करके इसके सारे बेनिफिट्स देखें। अगर आपका दिल मुतमईन है तो आप लोग ज़रूर लगाएं। मतलब कि ये बहुत अच्छा पेस्ट मैंने आप लोगों को बताया, आप लोगों को ज़रूर लगाना चाहिए। फेस पर लगाएं इसको, नेक पर लगाएं और जनाब ये देखें इस तरह से ये लगेगा। और थोड़ी देर के बाद आपने इसे रिमूव कर देना, लाइक twenty two twenty five minutes के बाद आपने इसे रिमूव कर देना और आपकी स्किन जो निकलेगी ना नीचे से, बहुत अच्छी स्किन आपकी ना नीचे से निकल आनी है, मतलब बहुत सॉफ्ट और बहुत अच्छी। आपकी स्किन पर कोई भी अगर प्रॉब्लम है ना, लाइक कोई बम्प्स वगैरह, जैसे मैंने आप लोगों को पहले सारा कुछ बताया है, तो आप लोग इसे ज़रूर यूज़ करें, बहुत अच्छी चीज़ है। और कभी-कभी जो सिंपल चीज़ें होती हैं ना वो आपकी स्किन के लिए बहुत अच्छा वर्क करती हैं। यहाँ पर ये देखें, इसे हम 25 मिनट्स के लिए लगा रहने देंगे जी, उसके बाद हम इसे रिमूव कर देंगे। अच्छा यार, अगर आप लोग इसका फाइन पेस्ट बनाना चाहते हैं ना, तो आप लोगों ने क्या करना है कि टोमेटो का जूस बनाना है, ठीक है। यहाँ पर मैंने ना इसे ग्रेट किया था, कद्दूकश किया था, तो इसका पल्प मिला था मुझे, ठीक है। जब आपने इसे फाइन पेस्ट बनाना होगा ना, तो आपने क्या करना है, इसे ब्लेंडर में ब्लेंड करना है, ताकि आप लोगों को ना एक फाइन कंसिस्टेंसी का सिरप टाइप मिल जाए। फिर आप जब इसे इसमें मिक्स, चुप करो ज़रा, अच्छा, तो जब आप लोग इसे ब्लेंडर में ब्लेंड करेंगे ना, तो आपको एक फ़ाइन सिरप मिलेगा, जिसकी वजह से ये बहुत अच्छा सा एक पेस्ट बन जाएगा, ठीक है। यहाँ पर मैंने इसका पल्प लिया था तो इस तरह से बना, लेकिन इसका भी वैसा ही असर होगा जैसा जो है ना वो पल्प का होगा, ठीक है, जैसा जो सिरप का होगा, टोमेटो सिरप का, ठीक है ना। ये देखें जी, यहाँ पर इसे ऑलमोस्ट जो है ना वो हो गया, दस मिनट तो हो गए। आप थोड़ी देर और रखेंगे इसको, उसके बाद हम इसे रिमूव कर देंगे। बहुत अच्छा मास्क है ये, और ये आप जो है ना वो अपनी फुल बॉडी पर भी लगा सकते हैं, ठीक है। ये डिस्कलरेशन के लिए बहुत अच्छी चीज़ है। ये आप लोगों का अगर कोई you know कोई पार्ट पे डार्कनेस आ रही है तो बहुत अच्छा है ये। ये देखें जी, ये कुछ इस तरह से हो गया। अब हम इसे ना थोड़ा सा ऐसे थोड़ा सा स्क्रब करेंगे, ठीक है, और फिर हम इसे रिमूव कर देते हैं। और आपको रिमूव करने के बाद दिखाते हैं कि स्किन की क्या हालात हुए हुए हैं और कितनी सॉफ्ट हुई हुई है, ठीक है। कुछ इस तरह से इतनी सॉफ्ट स्किन हो गई है ना, यहाँ से आप लोगों को शायद अंदाज़ा हो रहा हो। ये देखें, फ़र्क चेक करें, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो गया ये। बहुत अच्छा ये मास्क है, आप लोगों ने ज़रूर यूज़ करना है। ये देखें जी फ़र्क, बहुत अच्छा, ये बहुत मज़े का मास्क है, ठीक है। और विंटर्स के लिए तो बहुत अच्छा है। देखिए इसे ज़रा भी ड्राई नहीं की स्किन को। और इसके बाद अगर आप लोगों को ज़रूरत महसूस हो तो आप लोग मॉइस्चराइज़र यूज़ कर सकते हैं, ठीक है।
तो आई होप कि आप लोगों को आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो do like comment and share, और आप लोगों ने ये ज़रूर ट्राई करना है, एटलीस्ट सेवन डेज़ तो ज़रूर ट्राई करें। और फिर जनाब थोड़े दिन स्किप करके आप लोग इसे रेगुलर भी यूज़ कर सकते हैं, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि ये नेचुरल है, ऑर्गेनिक है, ठीक है। अगर आप लोग इसे रोज़ भी यूज़ करना चाहते हैं ना तो आप लोग कर सकते हैं, वरना फिर थोड़े दिन का गैप दे के दोबारा से आप वन वीक चैलेंज कर सकते हैं। बेस्ट है ये मास्क। बहुत को वीडियो अच्छी लगी होगी ना तो आपने कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना और इसे ज़रूर ट्राई करना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, बाय, टाटा।